हेलो एवरिवन तो आज हम आपके मैथ का जो चेप्टर नमबर टू है मेजरमेंट आफ लेंगे इसको स्टार्ट करेंगे ठीक है तो लेंथ को कैसे मेजर किया जाता है कैसे मापा जाता है उसके बारे महाँ जम पड़ेंगे तो यहां पे जो आपकर पास दीवी है देखिए लेंथ को मेजर करने के लिए हमारे पास दो तरह के यूनिट होते हैं एक होता है स्टैंडर्ड यूनिट होता है और दूसरा होता है नान स्टैंडर्ड यूनिट स्टैंडर्ड यूनिट आपके पास जैसे मीटर आ गया किलोमिटर आ गया सेंटिमेटर वो जो यूनिट सा जाते हैं वो स्टैंडर्ड यूनिट में आ जाते हैं और नान स्टैंडर्ड यूनिट में आ जाते हैं जो हम क्या करते हैं अपने हाथ से मेजर करते हैं अपने पै को आप मेजर करोगे, इसको बलते हैं हैंड स्पैन, तो इससे जो न आपते हैं यह m'i non standard unit में जाती है, ऐसे आप मापते हो, या फिर ऐसे आप मापते हो, तो ये क्या जाता है आपको पास, non standard unit में या पार से, तो इस चफटर में पढ़ेंगे length को कैसे measure किया जाता है उसके बारे में तो पहली exercise आपके पास है exercise 2.1 यहां पे दिया हुआ है name the standard unit of length that you will use to measure the falling length आपको standard unit बिदाने length के जिससे जो आपके पास नीचे जो parts दिया है income किस standard unit से measure करते हैं वो आपको बताने है तो यहां पे पहला part दिया हुआ है length of your pencil ठीक है pencil box जो आपके पास है pencil का जो box होता है उसकी length आप किसमे measure करोगे तो उसकी length को जो measure किया जाए किसमे centimeter मेजर किया जाएगा ठीक है उसकी length जो है किसमे measure होती है centimeter मे दूसरा part दिया है आपके लेंट आप black board यह board है इसकी जो length आप measure करोगे यह आप किसमें करोगे यह जो board आपके पास दिया हुआ है इसकी आप measure करोगे meter में length जो है board की आप meter में क्या करोगे measure करोगे length आप pencil जो है third इसमें भी आप क्या करोगे pencil की length भी आप centimeter में करोगे length आप chart जो है चाक यह हमारे पास चाक है ठीक है इस चाक को भी हम किसमें मेजर करेंगे सेंटीमिटर में मेजर करेंगे यहाँ पर question number two दिया हुआ है tick the object that major more than one meter ठीक है चीजों का आपने क्या करना है टिक करना है जिनकी major क्या है वान मेटर से ज्यादा है तो पास यहां पर जैस Χाड़ी दी हो किस दो इसके लेंटम से रहने उसके बाद आपका जो है वान मेटर से कोड़ा है उसका आपका बाद और जादा आपके बास किओगीऑ ज्यादा होगी और यह पैंसल एरेजर बैल्ट दीवी तो इनके होगी वन मीटर से लेस होगी तो इसकी एक्साइज जो है नेट स्टार्ट करते हैं 2.2 जो एक्साइज इसकी यहां दिया वा है राइट ते मेजर आप दी फालिंग अबजेट्स यह आपकी बुग पर यहां प इसकेड़ जो आपके पास 15 cm का स्केल है और ब्रेश की जो लंबाई है वो 5 cm इसी तरह भी पार्ट आपके पास यह यह की दीवी है तो की कितने पर है 2 cm पर इस तरह पैंड दिया हुआ तो पैंड कितना आपके पास 6 cm में उसके बाद नीचे लिखा question number two में use scale and measure the length of land segment given below यह आपको बास क्या दीवी है एक land segment दीवी है parts में a b c part में आपने क्या करना है scale को use करना और इसकी length को क्या करना है major करना है तो यह आप घर पे खुद करोगे scale के साथ major ऐसे आपको 15 cm का scale का scale का लेना है और उससे क्या करनी इस length को major करना है तो next exercise की तरफ आजाते है exercise है 2.3 इसमें हम पढ़ेंगे कि convert कैसे किया जाता है length को यहाँ पर पहला question है convert the falling into centimeter question number one जो है इसका यह आपको बस four meter है इसको आपने centimeter में convert करना है तो centimeter में कैसे convert करोगा आप देखिए one meter जो होता है किसके परावर होता है 100 cm के परावर यह आपको याद रखना है तो four meter किसके परावर जाएगा हम four को multiply करेंगे 100 के साथ तो कितना जाएगा यह four hundred centimeter आ जाएगा यह आपको याद रखना है जब भी meter को centimeter में convert करते हैं तो उसको 100 के साथ आपने multiply करना है क्यों? क्योंकि 1 meter में कितने होते हैं 100 centimeter होते हैं इसी तरह जो बागी part इसके वो भी आसे ही करने हैं Next question दिया है Convert the falling into centimeters अब दूसरे question में भी क्या करना है आपको centimeter में convert करना है बट यहाँ पर जो part दिया हुआ है वो दिया हुआ है 1 meter 82 centimeter एक meter में दिया हुआ दूसरा centimeter में दिया हुआ है और convert हमें किस चीज में करना है इसको centimeter में तो solution क्या से लिखेंगे? हमें इस चीज को change करना है इसको change नहीं करना है तो हम लिख सकते हैं 1 meter को 1 meter 82 centimeter is equal to 1 multiply by 100 centimeter plus 82 centimeter तो कितना जाएगा यह? 100 centimeter plus 82 centimeter तो दूनों को add करोगे तो कितना जाएगा यह 182 centimeter क्या जाएगा इसका answer आजाएगा next part भी इसका ऐसे करना है 4 meter 63 centimeter next part में दिया है 4 meter 63 centimeter तो 4 meter को क्या जाएगा 400 centimeter और 63 में इसमें add करोगे 463 centimeter तो यह exercise तरह complete हो गई next exercise है वो हम क्या करेंगे next lecture में करेंगे इसका एक और question है question number 3 भी है यह भी आपको करना meter or centimeter में convert करना यह भी कर लेते हैं question number 3 दिया है यहाँ पे 800 centimeter इसको भी कर लेते हैं इसको आपने कैसे convert करना है meter or centimeter में तो इसको क्या करेंगे 8 centimeter देखिए 100 centimeter होता है 1 meter के बराबर तो 800 centimeter किसके बराबर होगा यह 8 meter के बराबर होगा 800 centimeter is equal to इसको लेकिंगे 8 multiplied by 100 centimeter तो यह जाएगा 8 meter के बराबर answer ठीक है तो यह क्यों होगा meter में convert हो गया और centimeter यहाँ पे तो है नहीं यह meter में ही convert होगा तो next lecture में जो हम 2.4 और 2.5 करेंगे थैंक यू